RAJU G आज आपका साथ घूमने में तो मज़ा आया, लेकिन इसमें एक थोड़ी दिक्कत है RAJU जी, इसमें गियर फिट हो सकता है?
क्या गियर फिट इसमें? अरे हाँ हो जाएगा, क्यों नहीं होगा गियर फिट।
लगा दिए तो हम लोग के लिए पूरा अच्छा रहेगा चलाने में।
जरूर भाई, जरूर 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 एकदम।
उसमें लगा सकता है तो मेरा में भी लगा सकता है।
हाँ हाँ, आपका साइकिल में भी लग जाएगा। इसमें जब फिट हो सकता है तो इसमें भी गियर फिट हो जाएगा। तो चलिए अब आप लोग को हम गियर फिट करके दिखाते हैं। साइकिल चलाने का, घूमने का मजा ही कुछ आज अलग आया क्या।
सही बोले आप।
आपको स्वागत है हमारे YouTube channel RAJU G में। तो जैसा कि आप हमारा ये 20 इंच साइकिल देख पा रहे हैं, देसी 20 इंच का साइकिल है। तो ये साइकिल में हम क्या करेंगे कि 6 Speed Gear फिट करने वाले हैं। तो रियर साइड में तो ये रहा हमारा 6 Speed Gear, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, देखिए गियर किट। तो इसमें क्या क्या है सारा चीज़ आप लोगों को दिखाएंगे, इसका प्राइस क्या आएगा और कहाँ मिलेगा वो भी चीज़ बताएंगे। तो किस तरह से फिट करना साइकिल में, किस तरह से फिट होगा, सारा चीज़ आप लोग को ए टू जेड मालूम चलेगा कि किस तरह से फिट किया जाता है, मैकेनिक किस तरह से फिट करता है, इसका सेटिंग क्या आएगा। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें, अच्छे से देखें, तभी आप अच्छे से हर एक चीज़ समझ पाएंगे और जान पाएंगे। क्योंकि गाइस आप लोग का बहुत ही ज़्यादा कमेंट भी आ रहा था कि RAJU G 6 Speed Gear हम लोग अपना साइकिल में कैसे फिट कर सकते हैं, वो भी नॉर्मल साइकिल में, चाहे आपके पास रेंजर साइकिल हो या फिर इस तरह का बीस इंची साइकिल हो, सभी साइकिल में आप आसानी से फिट कर सकते हैं। चलिए आप लोग किसी से ज्यादा लेते वीडियो का साइकिल में गियर फिट करने से पहले गियर किट में क्या क्या आता है हम आप लोग को दिखाना चाहेंगे।
शुरू करते हैं।
तो ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आपका वेनम कंपनी का है multi speed gear system. So guys, तो ये आपका 6 स्पीड है, यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं बॉक्स में लिखा हुआ है। तो चलिए बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। और ये रहा, इसमें एक आपका वायर मिल जाता है, गियर वायर, ठीक है, ये गियर केबल है। और ये आपका देखिए, ये आपका शिफ्टर हो गया और इसमें आपका ग्रिप है। और यहाँ पर ये आपका मिल जाता है डिरेलर, ये देखिए वेनम कंपनी का, जो कि बहुत ही बेस्ट डिरेलर है। और इसमें आपका एक फ्रीव्हील आ जाता है, ये देखिए 6 स्पीड फ्रीव्हील। और ये आपका एक गियर वायर जो कि हम अलग से मंगाए थे इसमें फिट करने के लिए, हालांकि इसमें हाँ ऑलरेडी इसमें फिट किया हुआ है, तो हम किसी और साइकिल में ये गियर वायर को लगाएंगे। तो चलिए अब हम ये साइकिल में गियर को फिट करके आप लोग को दिखाते हैं कि किस तरह से 6 Speed Gear फिट होगा। साइकिल को इस तरह से पहले उलट लेना है, उलटने के बाद आपको रियर व्हील खोलना है। तो चलिए फटाफट रियर व्हील खोलते हैं। इसमें चेन कवर लगा हुआ है तो चेन कवर को भी खोलते हैं। चक्का खोलने के बाद आपको क्या करना है कि फिर व्हील खोल के निकाल लेना है फिर व्हील ओपनर टूल का मदद से। ये देखिए आपको क्या करना है, पुराना वाला जो एक्सल रहेगा उसे खोल के बाहर निकाल लेना है और न्यू हब एक्सल एक आपको लेके आना है 7.25 इंच का, जो कि भोगल कंपनी का या फिर सोना कंपनी का रहेगा। इस तरह से आपको जो है न्यू वाला हब एक्सल फिट कर देना है। अगर बॉल बैरिंग खराब रहेगा तो बॉल बैरिंग चेंज कर देना है। हालांकि हम कुछ दिन पहले ही ये साइकिल का चक्का को ग्रीसिंग किए थे तो इसका बॉल बैरिंग सही है। तो इस तरह से आपको फिट कर देना है। अगर आप न्यू एक्सल नहीं लगाते हैं तो फ्रीव्हील में स्पेस ज़्यादा लेगा। गियर साइकिल का जो फ्रीव्हील होता है, ये रहा गियर साइकिल का 6 स्पीड फ्रीव्हील। ये जो फ्रीव्हील का स्पेस होता है ये ज़्यादा होता है, इसके लिए एक्सल बड़ा लगाना ज़रूरी है।
जिस तरफ आप फिर भी लगाएंगे उस तरफ का एक्सल का जो लेंथ है वो आपको थोड़ा ज़्यादा बड़ा रखना है इधर वाला से, ठीक है। जैसा कि देख पा रहे इधर छोटा है और इधर में बड़ा है, ठीक है, तो लेंथ थोड़ा बड़ा रखना है। उसके बाद चलिए फटाफट फिर व्हील को फिट कर। फिर व्हील फिट करने से पहले इस तरह का एक डिस्क कवर आएगा, जैसा कि देख पा रहे हैं, इसे आपको सेफ्टी गार्ड भी बोला जाता है, ठीक है। फिर व्हील का इस तरह से आपको फिट करना है और उसके बाद आपको फिर व्हील फिट करना है। ये सब सामान आपको आसानी से साइकिल शॉप में ही मिल जाएगा। इस तरह से आपको जो है फिट कर देना है। ये देखिए फिर व्हील हमारा एकदम अच्छे से फिट हो चुका है। इस तरह का एक बूस लेना है, ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं। अगर बूस नहीं मिलता है, ये मेटल का बूस है, तो आप इस तरह का नट का भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह का वाशर का भी यूज़ कर सकते हैं। चक्का में फिर व्हील फिट करने के बाद क्या करना है कि फिट करना है साइकिल में। ये देखिए फिट करें तो ये आपका फिट नहीं हो रहा है, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है, चक्का फिट नहीं हो रहा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चक्का को बाहर निकालेंगे और इस तरह का पुराना वाला एक्सल जो आप साइकिल से खोलेंगे चक्का से, वही एक्सल को आपको इसमें फिट करना है इस तरह से दो वाशर लगाने के बाद। ये जो वाशर है आपको, ये वाशर आपको हार्डवेयर शॉप में मिल जाएगा, एक्सल साइज के अनुसार ले लेना है। इस तरह से आपको जो दोनों वाशर को फिट करना है, ये देखिए इस तरह से फिट करना है और हाफ एक्सल नट को जो दोनों साइड बराबर टाइट करते रहना है आपको। ये जो गैपिंग है इसका, ये गैपिंग को बढ़ाना है, ठीक है, ये थोड़ा सा बढ़ेगा तब जा करके चक्का फिट होगा। तो इस तरह से आपको जो है दोनों साइड बराबर मिला मिला के टाइट करना है, ये ऑटोमेटिकली फैलता चला जाएगा। ये देखिए ये जो गैपिंग है ये आपका बढ़ रहा है आस्ते आस्ते, ठीक है। तो इस तरह से करते हुए आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। चलिए फटाफट सेटिंग मिलाते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ का डिस्टेंसिंग कितना ज़्यादा बढ़ चुका है। तो इस तरह से आपको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है, दोनों साइड बराबर करके। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है और आपको जो है कम से कम 10 मिनट तक छोड़ देना। 10 मिनट छोड़ने के बाद ये एक्सेल निकालेंगे तो फिर इसी तरह से ये फ्रेम का जो अलाइनमेंट है उसी तरह से रहेगा। सो गाइस चेचिस का अलाइनमेंट मिलाने के बाद जो है क्या करना है, ये जो चेन आप देख पा रहे हैं तो यही चेन को हम इसमें फिट करने वाले हैं, अलग चेन इसमें हम नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए एक एक्स्ट्रा आपको पुराना चेन साइकिल शॉप से लेके आना, जो कि थोड़ा बढ़िया होना चाहिए, पूरा कचरा चेन नहीं लेके आना है, जो पूरा ख़राब हो जाएगा वो चेन नहीं लाना, थोड़ा बढ़िया चेन लाना है। उसके बाद क्या करना है कि इसमें एक्स्ट्रा से चेन को जोड़ना है और लेंथ को बढ़ाना है चेन का, क्योंकि इसमें जो गियर फिट होगा इसके वजह से। तो इधर हमारा जो है चेन रिमूवर टूल है, तो चेन रिमूवर टूल का मदद से हम खोलेंगे। अगर आप चेन रिमूवर टूल खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन का लिंक हम दे चुके हैं, तो वहां से आप लोग खरीद सकते हैं, जो कि बहुत ही बेस्ट टूल हम बहुत दिन से यूज़ कर रहे हैं और बहुत ही ईजिली काम होता है इसका मदद से। ये देखिए ईजिली चेन आपका खुल जाएगा और ईजिली फिट हो जाएगा। सो गाइस चेन में जितना भी कचरा वगैरह रहेगा उसे कपड़ा से अच्छे से साफ कर लेना है, गियर में रहेगा कचरा वगैरह उसे भी अच्छे से साफ कर लेना है।
तो गाइस चेन को अच्छे से वॉश कर लेना है आपको। तो हम कपड़ा से किए तो कपड़ा से नहीं हुआ तो फिर हम घासलेट ऑयल का यूज़ किए, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो चेन को अच्छे से वॉश कर लेना है। चेन वॉश करने के बाद बात आ जाता है डीरेलर। तो डीरेलर हम आप लोग को दिखाना चाहेंगे। ये देखिए कितना एकदम बेस्ट डीरेलर है, जो कि फुल मेटल बॉडी है। और ये डीरेलर पहले आपको फिट करना है इस तरह से। ये देखिए ये नट आपका जो है लूज करना है, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है। ये फिक्स नट होता है, तो ये नट को आपको लूज करना है। नट को इस तरह से आपको फिट करना है। ये देखिए यहाँ पर जो फिट हो जाएगा, उसके बाद इस तरह से नट को आपको जो है टाइट करना है। ये देखिए इस तरह से आपको टाइट करना है। तो पहले आपको जो है डिरेलर नहीं टाइट करना है, पहले आपको क्या करना है कि इस तरह से खोल के रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि इस तरह से चक्का को फिट करना है। ये देखिए, ये देखिए चक्का आपका फिट हो गया। चक्का को फिट करने के बाद आपको डिरेलर फिट करना है। ये देखिए इस तरह से सेंटर साला मिला ले, एकदम इजीली फिट हो जाएगा डिरेलर आपका, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ये देखिए डिरेलर हमारा फिट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इसे हम टाइट कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए डिरेलर हम टाइट कर दिए, ये आपका जो है फिक्स हो गया डिरेलर। अब हम चैन को फिट करते हैं। ये देखिए चैन का लेंथ को हम बढ़ा लिए हैं, कितना बढ़ाएं वो हम आप लोग को आगे बताते हैं। ये देखिए ये हमारा जो है डिरेलर में चेन फिटिंग हो गया है। अब चलिए सामने से फिट करते हैं। इस तरह से सामने में आपको फिट हो जाएगा और इस तरह से आपको जो है ये कर देना है। ये देखिए जैसे कि देख पा रहे हैं, तो चेन का लेंथ हम बहुत ज़्यादा बड़ा कर दिए हैं, तो हमें काटना पड़ेगा, इतना पे चेन का लेंथ हमें रखना पड़ेगा। तो चलिए चेन का लेंथ को सारा सेटिंग मिलाते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं डीरेलर और चेन का सेटिंग, फ्रीव्हील का सेटिंग सारा हम अलाइनमेंट सेटिंग वगैरह मिला लिए हैं और आप लोग को हम दिखाते हैं कि किस तरह से मिलाएं। ये देखिए सबसे पहले आप ये देखिए हम घुमा रहे हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और ये देखिए, ये देखिए कोई भी दिक्कत नहीं, कहीं पर भी टच वगैरह नहीं करा, सारा सेटिंग को हम मिला लिए, एकदम प्रॉपरली फिट हो चुका है। तो बताना चाहेंगे गैपिंग कितना ज़्यादा डिस्टेंसिंग फ्रीव्हील को चेचिस से रखना चाहिए, ये सारा चीज़ हम आप लोग को आगे बताते हैं। उससे पहले हम गियर वायर वगैरह, एक्सीलेटर वगैरह फिट करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। शिफ्टर को ये देखिए पैकेट से बाहर निकाल रहे हैं और ग्रिप को भी ये देखिए। तो इसे फिट किस तरह से करना है, तो पहले आपको क्या करना है कि ये जो ग्रिप है ये ग्रिप को निकालना है, ठीक है। इजीली हमारा निकल जा रहा है, आपका हो सकता है कि जाम रहेगा, तो जिस तरह से होगा ग्रिप को निकाल लेना है। ग्रिप निकालने के बाद आपको क्या करना है, इसमें देखिए एक थ्री एम एम एलेंकी स्पैनर का जो है बोल्ट लगा हुआ है, ठीक है, एलेंकी बोल्ट। तो इसे आपको लूज़ करना है, इस तरह से आपको जो बोल्ट को लूज़ करना है, ठीक है। ये देखिए बोल्ट हमारा लूज़ हो चुका है और ये देखिए एक केप इसमें लगा हुआ था, केप को निकाल देना है। उसके बाद इस तरह से आपको फिट करना है। ये देखिए तो फिट करने के बाद एलेंकी बोल्ट को अच्छे से आपको टाइट कर देना, ठीक है। एकदम फुल टाइट नहीं देना, लिमिट में टाइट देना ताकि ख़राब ना हो। इस तरह से लिमिट में टाइट दे देना है। लिमिट में टाइट देने के बाद यहाँ पर ये देखिए, ये जो हम देसी साइकिल में फिट करते हैं, देसी साइकिल का हैंडल का जो ये लेंथ होता है ग्रिप का, वो थोड़ा कम होता है। इसके वजह से शिफ्टर इतना में आ जा रहा है और ग्रिप का जगह इतना बच रहा है। तो ये देखिए ग्रिप को हम जब फिट करते हैं ग्रिप बहुत ही ज़्यादा टाइट जा रहा है। तो इसमें आपको ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं लगाना है और इस तरह से डायरेक्टली फिट करना है। ये देखिए आपका फिट हो गया। फिट करने के बाद यहाँ पर पकड़ने का जगह भी बन जा रहा है। और ये देखिए तो इस तरह से आपका रोटेट होगा। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से आप शिफ्ट कर सकते हैं गियर को। ये देखिए इजीली होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप चलिए गियर वायर को फिट करते हैं। वायर तो फिट है, केसिंग फिट करते हैं। न्यू बाइक का इंजन का ऑयल लेना है और अच्छे से आपको ऑयलिंग करना है केसिंग में, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए एकदम न्यू ऑयल है, तो न्यू ऑयल का ही आपको यूज़ करना है, जला हुआ ऑयल का यूज़ नहीं करना है। ये देखिए एकदम अच्छे से आपको ऑयलिंग करना है केसिंग में। अच्छे से ऑयलिंग करने के बाद फिर आपको गियर वायर को फिट करना है जो शिफ्टर में लगा हुआ रहेगा। से आप ऑयलिंग करेंगे उधर ही से आपको जो है गियर वायर को डालना है केसिंग में। आप चलिए डिरेलर में फिट करते हैं। तो सबसे पहले इसका सेटिंग मिला लेते हैं, केसिंग को कहाँ कहाँ से कैसे लेके जाना है ताकि प्रॉब्लम ना हो साइकिल चलाते समय। से ऐसे करके हम जो केसिंग को लेके गए और फिर यहाँ से फ्रेम का नीचे से इस तरह से और यहाँ से यहाँ से ऐसे करके लेके गए। तो ये देखिए केसिंग यहाँ पर इतना ज़्यादा लेंथ बढ़ा है केसिंग का। तो हम क्या करें, केसिंग को इतना हम कट कर देंगे जितना यहाँ पर फिट होगा। इस तरह से आपको जो है तो हम कट कर लिए हैं। तो अच्छे से आपको कट कर लेना, ओरिजिनल केसिंग है, थोड़ा सा आपको मुश्किल से कटेगा तो अच्छे से कट कर लेना है। उसके बाद इस तरह से डिरेलर में आपको फिट करना है। ये देखिए डिरेलर में हमारा वायर फिट हो चुका है और अच्छे से यहाँ पर आपको फिट करना है। तो आठ नौ नंबर का स्पैनर का ज़रूरत पड़ेगा। ये देखिए आठ नौ नंबर का स्पैनर से इस तरह से खोलना है और खोलने के बाद इस तरह से फिट करना है। ये देखिए, और आपको इस तरह से मिला करके टाइट कर देना है। आपका मिला हुआ रहता है तो आपको कुछ करना नहीं, सिर्फ गियर वायर फंसाना है और यहाँ पर नट में टाइट कर देना है। नट में टाइट करने के बाद आपको क्या करना है, ऑयल अच्छे से आपका डिरेलर में कर देना है। ये देखिए इस तरह से डिरेलर में अच्छे से ऑयल कर देना है ताकि अच्छे से मूव हो डिरेलर, सही से काम करे। इस तरह से सभी जगह में सभी पार्ट्स में अच्छे से आपको ऑयलिंग कर देना है ताकि कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो और सही से काम करे डिरेलर। ये देखिए हम अच्छे से कर दिए। आप चलिए शिफ्ट करके हम आप लोग को दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं हम घुमा रहे हैं। आप चलिए ये देखिए, ये पहला शिफ्ट में आपका हो चुका है, ये दूसरा शिफ्ट में हो चुका है और ये आपका तीसरा शिफ्ट में, ये चौथा और ये पाँचवा और ये छठा शिफ्ट में। ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं एकदम अच्छे से आपका फिट हो चुका है। देखिए ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए एकदम इजीली काम कर रहा है और बहुत ही मस्त हो रहा है एकदम। ये देखिए, ये देखिए फर्स्ट क्लास एकदम शिफ्ट हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा शिफ्ट में। ये देखिए, ये देखिए और ये देखिए, एकदम अच्छे से गियर जो है फिट हो चुका है। अब हम आप लोग को दिखाते हैं गियर को किस तरह से सेटिंग मिलाना है और कैसे क्या करना है। जिस तरह से चेचिस का डिस्टेंसिंग हम आप लोग को बताएं उस तरह से चेचिस का डिस्टेंसिंग बढ़ा लेना है एक्सल के द्वारा, और उसके बाद फिर व्हील को फिट कर लेना है। फिर व्हील फिट करने के बाद आपको चेन का लेंथ को बढ़ाना है। अगर आप 22 इंच साइकिल का कर रहे हैं तो लेंथ थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा लेना है आपको चेन का। अगर आप 20 इंची कर रहे हैं तो 20 इंची में वही आपका जो है 12-13 कड़ी लगेगा, ठीक है। 12-13 लिंक आपको एक्स्ट्रा ज्वाइंट करना है चेन में, चेन का लेंथ को बढ़ाना है। तो उसी हिसाब से कम भी लग सकता है, ज़्यादा भी लग सकता है। तो चेन का लेंथ को बढ़ाने के बाद फिर क्या करना है कि चक्का आपको फिट करना है मिडिल में देखते हुए चेचिस में, ठीक है। मिडिल में देख करके फिट करना है। और मेन पॉइंट की बात आ जाता है इस जगह में, ये जो डिस्टेंसिंग आप देख रहे हैं तो ये डिस्टेंसिंग आपको अपना हिसाब से देखना है। ये जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर चेन स्टेक जो बोल्ट लगा हुआ है, तो यहाँ पर जब हम चेन को उतारेंगे तो माइनर गैपिंग बताएगा, तो माइनर गैपिंग से थोड़ा सा ज़्यादा गैपिंग आपको रखना है। यहाँ पर हल्का सा अभी भी जो है टच कर रहा है, तो अंदर में एक और वाशर दे देंगे तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम आप लोग को इसी तरह से दिखा दे रहे हैं, हम बाद में कंप्लीट कर देंगे। बाकी अलाइनमेंट जो भी आपको अच्छे से मिला लेना है, उसका डिरेलर आपको इस तरह से फिट करना है, ठीक है। जैसा कि आप डिरेलर देख पा रहे हैं, तो डिरेलर का अंदर वाला जो ये नट आप देख रहे हैं, ठीक है, फिक्स नट, तो फिक्स नट को आपको चेचिस का लेवल में रखना है इस तरह से, और इस तरह से आपको स्क्रू को टाइट कर देना है, ये आपका फिट हो जाएगा। अगर आपका साइकिल में कैरियर लगा हुआ है, ऑलरेडी हर साइकिल में कैरियर लगा ही हुआ होता है, 20 इंच हो या फिर 22 इंच हो, और रेंजर साइकिल जैसा रहेगा उस हिसाब से कैरियर रहता है। तो इस तरह से कैरियर को आपको फिट कर लेना है। और चक्का में जैसा कि हम आप लोग को बताएं, एक्सल चेंज कर लेना है। हाफ एक्सल जो होता है आपको 7.25 इंच का एक्सल लगाना है, और एक आपको बूस लगाना है इस तरह का, ये देखिए इस तरह का बूस को आपको फिट करना है, ठीक है। चक्का में फिरविल का अंदर में जो कि लगा हुआ है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास दो है, तो ये बुश हमारा ख़राब है, तो हम बढ़िया बुश को फिट किए हैं। तो इस तरह से बुश को लगा लेना है। बुश लगा लेने के बाद आपको क्या करना है, डिरेलर अच्छे से सेटिंग मिला लेना है, ठीक है। अच्छे से प्रॉपरली इस तरह से घूमना चाहिए, वर्क करना चाहिए। ये देखिए कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको गियर वायर फिट करना है केसिंग का साथ में, ये देखिए। और यहाँ पर आपका एक्सीलेटर, हालांकि हम आप लोग को एक चीज़ इसमें क्लियर करना चाहेंगे, अगर आप देसी 22 इंच हो या फिर 20 इंच साइकिल में इस तरह का 6 Speed Gear लगाना चाहते हैं तो इजीली फिट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर ही थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम करेगा शिफ्टर में। एक पतला वाला शिफ्टर आता है, ठीक है, 6 स्पीड का, जो कि बहुत ही छोटा रहता है। अगर वो हमें मिलेगा तो हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर आप लोग को फिट करके दिखाएंगे, जो कि देसी साइकिल का हैंडल में भी ईजिली फिट हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही हम आप लोग को दिखा पा रहे हैं। और ये देखिए गियर एकदम अच्छे से फिट हो चुका है। और इसमें अगर आप डिस्क चेन कवर वाली गियर करिंग सेट लगा लेंगे तो इसमें आपका चेन कवर भी हो जाएगा, देखने में सूटेबल लगेगा। बाद में इसमें हम जब मॉडिफाइड करेंगे तो आप लोग को वीडियो देखने को मिल जाएगा।
सो गाइस बहुत ही मस्त चल रहा है गियर फिट करने के बाद। ये देखिए एकदम बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है साइकिल, गजब का एकदम, बहुत ही मज़ा आ रहा है साइकिल चला करके। पहले से पैडलिंग का जो थ्रस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा एकदम स्मूथ हो गया है और चढ़ाई वगैरह में अब इजीली साइकिल चलेगा। ये देखिए, ये देखिए गियर को शिफ्ट कर रहे हैं तो बहुत ही मस्त चल रहा है। ये देखिए साइकिल अब हमारा जो है स्पीड हो चुका है, जैसा कि देख पा रहे हैं। और यहाँ से हम राउंड ले रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर जो पैडलिंग का थ्रस्ट थोड़ा ज़्यादा लगा तो गियर को शिफ्ट कर रहे हैं। तो ये देखिए मस्त एकदम, ये देखिए इजीली एकदम जो है चल रहा है। ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया गियर साइकिल चला करके। और इस तरह का साइकिल में अगर आप गियर फिट करना चाहते हैं, देसी बाईस इंच साइकिल हो, बीस इंच साइकिल हो, तो इजीली इस तरह से फिट हो जाएगा। अगर आप खुद से नहीं फिट कर सकते हैं 6 Speed Gear देसी साइकिल में हो या फिर एमटीबी बेसिक मॉडल का साइकिल में हो, तो आप मैकेनिक का हेल्प ले सकते हैं। कोई भी साइकिल शॉप में ले जाएँ जहाँ पर गियर साइकिल का काम होता हो, गियर का बारे में जानता हो, वो मैकेनिक के पास लेके जाना है और बोलना है कि हमें अपना साइकिल में गियर फिट करना है सिक्स स्पीड, तो आसानी से कर देंगे। और साइकिल शॉप में आपको 6 Speed Gear पूरा सेट मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए हैं। तो एक चीज़ हम आप लोग को इसमें क्लियर कर देते हैं कि इसका जो ये शिफ्टर आप देख रहे हैं, तो शिफ्टर इसके लिए सही नहीं है, इसके लिए रेंजर साइकिल का हैंडल रहता है, ज़्यादा बेस्ट रहता। तो जैसा कि हम आप लोग को बताएं, अगर इसमें स्मॉल साइज का अगर शिफ्टर मिलता है तो हम फिट करेंगे तो आप लोग को वीडियो देखने को मिल जाएगा। और इसमें जो चेन हम लगाएं, ये गियर साइकिल का चेन नहीं है, ये नॉर्मल चेन है जो सभी साइकिल में लगा हुआ होता है, वही चेन ये साइकिल में फिट किए हैं। ये जो बेनम कंपनी का गियर किट होता है, इसमें ईजिली नॉर्मल साइकिल का जो चेन होता है फिट हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन बशर्ते आ जाता है कि सेटिंग, अगर आप सही से सेटिंग करवा लेते हैं मैकेनिक से या फिर आप खुद से कर रहे हैं, तो फिर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, चेन उतरने का प्रॉब्लम भी नहीं आएगा। सामने से देखिए हम पैडलिंग कर रहे हैं तो ये देखिए चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आ रहा, ये देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं। और ईजिली जो है पैडलिंग हो रहा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो सेटिंग का सारा खेला है, सेटिंग एकदम सही से होना चाहिए। आशा करते हैं गाइस हम आप लोग को अच्छे से दिखा दिए, बता दिए नॉर्मल साइकिल में किस तरह से आप 6 Speed Gear Install कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो के साथ में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत। और नीचे में एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।